बढ़ते आगे जोहां Red Cross प्रदेश महासचर्व डियार शर्मा ने धर्मनगरी कुरुशेत्र में कहा कि रक्तदान छेत्र में Red Cross देश में अवल है Red Cross वॉलेंटियोस की संख्या को दोगुना किया ज़ाएगा लोगों की सुविधा के लिए रक्तदाताओं की लिस्ट वेबसाइट पर उपलब दोगी उन्होंने ये भी कहा कि भार्टिय Red Cross सोसाइट अगर आपके द्वार पर दस्तक देती है तो आप घबराईए मत हर्याना प्रदेश में 2000 लोग टीबी ड्रॉप आउट के मिले हैं जुसमें मरीजों के घर पर दवाई देने और उनकी देखरे कजमा भार्टिय Red Cross अठाएगी तो रक्तदान छेत्र में Red Cross अवल आया है जिसके बाद अब घर घर जाकर लोगों के बीच Red Cross दस्तक देगा जिसके लिए ये कहा गया है कि Red Cross अगर आपके घर आता है तो आप घबराईए मत दरसल रक्तदान के जरिये लोगों तक पहुँचने की कोशिश की जा रही है वही Red Cross के महासचेव का बयान भी अब सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि रक्तदान छेत्र में Red Cross अवल है अपने बयान में उन्होंने ये भी कहा है लोगों से अपील भी की है कि अगर Red Cross की लोग आपके घर तक पहुँचते हैं तो आप घबराईए मत बलकि उनका साथ देज़े क्योंकि रक्तदान महादान है रक्तदान के जरिये किसी की जान बच सकती है और रक्तदान छेत्र में Red Cross अवल आया है जो महासचिव का बयान भी सामने आया है उसमें उन्होंने ये जानकारी दी है कि Red Cross रक्तदान छेत्र में अवल है इसके जरिये अब लोगों तक पहुँचने की कोशिश की जा रही है जहां लोगों के बीच रक्तदान को लेकर जागरुकता फैलाने की कोशिश भी Red Cross की तरफ से की जा रही है बता दे कि Red Cross के महासचिव ने Red Cross को अवल बताया है रक्तदान के छेत्र में साथ ही उन्होंने जनता से अपिल की है कि Red Cross की सहायता करे जागरुकता फैलाने की कोशि वहीं अब लोगों को इस मोहीम से जोड़ने की कोशिश रेट क्रॉस की तरफ से की जा रहे है महसचिव ने इस जौरान बयान देते हुए जंता से अपेल भी की है कि अगर रेट क्रॉस के लोग जनप्रतिनिधी या कोई भी कारेकरता उनके घर तक पहुंचे तो घबराने की ज़रूरत नहीं है बलकि आगे आकर रक्तदान में अपने एहम योगदान दे कि बढ़ते आगे जोहां हर्याना के प्रदेश भरके